गुद्ध मॉर्निंग रादे रादे कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आभी मैं बनाने जा रही हूँ मैंगो से तो आज बच्छों का हाप्टी हो जाएगा तो लंच लेके नहीं जाएंगे तो इन्हें मैं मैं मैंगो से बनाके दे रही हूँ तो यह देखिए मैंने चार ले लिये थे मैंगो तो उसमें मैंने मिक्सी में चला लिया था फिर उसमें मैंने चीनी भी डाल दी थी च मैंने आइस्ट्रीम नहीं डाली तो यह मैं बच्चों को दे रही हूं क्योंकि मॉर्निंग में इतना ठंडा भी नहीं देना चाहिए क्योंकि बच्चे को निकसान कर जाए और यह देखिए फ्रेंड मैं आ गई हूं लंच की तयारी कर रही हूं तो फ्रेंड्स वैसे मेरा सार कड़ी थी खटी तो वही है ना कि थोड़ा टाइम लगता है कड़ी में तो यह कड़ी जब तक जितना खौलती है उतना ही अच्छी होती है और जब तक कड़ी और चावल एक पर बन रहे थे कड़ी खौल रही थी तो उससे फिर मैंने सोचा फटा-पट से मैं थोड़ा सा अटा लगा के रख देती हूं जब तक बच्चे भी आ जाएंगे और प्रग्या भी छोटे-छोटे बच्चों को सम्हाल रही है बच्च मलबून लाके उनको कपड़े वगेरा पिनारी जब तक मैं आठा वगेरा लगा के रख दूंगे और जब तक बड़े बच्चे भी जाएंगे आज उनका हापड़े था तो जल्दी आ जाएंगे साड़े-दस वजी यह देखिए प्रग्या आ चुकी है और बच्चों के लिए दूर लेके जा रही है किछन में और कुछ कैर बोल रही है कि हां बच्चे बहुत सैतान हो गए है तो बस मेरे लंच पूरा प्र कि देदेते हैं तो वही मैं बरतन हमीसा साप करके 5-10 मिनिट में मरतनों को स्टेंड में लगा देती हूं तो यह मेरे बरतन भी लग चुके है और यह देखिए मेरा बड़ा वाला बेटा आ चुका है और किछिन में देख रहा था कि किछिन में आज क्या बनाया है ममी ने त तोड़ के रख दीये थे नवोल रही थी कि नहीं पीछ जो और निड़ा मेर्छीन मेरे हाथों मेना बहुत तेज जलन होती है तो मैंने सुचा आज जो भी मिटतने वाँने मिसाली आज पीछा मिर्च्या थी मलहीं चब्ला थोड़ी से मेर्ची मेरक लूंगी क्योंकि यह लोग कभी कभी लाल मिर्शी मांग लेते हैं जैसे कि उड़ा चने की दाल ओ या कड़ी हो तो उसके साथ जरूर यह लाल मिर्शी मांगते हैं तो मैंने थोरी सी मिर्ची बचा के रखे लिए तो फ्रेंड आज मैंमे सारे मासाले ओर तुह को धनिया रखा हो था वह भी पीस दिया है तो और जो थोड़ी सी सावत ओंवोज सौफ थी तो वह भी पीस के रखे दी है तो यह देखिए यह मैंने सौफ बगेरा और धनिया बगेरा सब कुछ पीज दिया क्योंकि सौफ जैसे की करे ले या बैंगन या कुछ भी भरेमा चीज बनाएं तो उसमें जरूरी है तो फ्रेंट्स मेरा मसाला पिस चुका है पूरा तो मेरी वीडियो आप सभी को कैसी लगती है तो प्लीज प्यारे प्यारे कमेंट्स करके जरूर बताईएगा फ्रेंट्स और जब तक के लिए बाई बाई